हाय दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ और उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। सो, दोस्तों आज मैं एक बहुत ही छोटा सा व्लॉग लेके आई हूँ, विलेज व्लॉग, जिसमें आप देख सकते हैं जो हमारी दीदी हैं वो बाड़ी में आई हुई हैं। इसका फर्स्ट पार्ट मैं जो ऑलरेडी पोस्ट कर चुकी हूँ दीदी का, और मैंने उसमें बोला था कि मैं आप लोगों को सेकंड पार्ट भी दिखाऊंगी। तो गाय वगैरह भैंस को पट्ठे डालने के बाद यहाँ पर जो उनका गोबर था एक जगह इकट्ठा कर लिया जाता है और फिर उसके बाद उसके जो है कंडे उपले वगैरह जो है बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दीदी जो है गोटे, जो गोहे हम पंजाबी में इसको बोलते हैं गोहा पत्थना, तो यहाँ पर जो है गोहे को पथा जा रहा है, मतलब उसके छोटे छोटे से कुछ शेप बनाई जाती है, फिर धूप में उसको सुखाया जाता है। और ये सर्दियों में जो आग जलाने के काम आते हैं, जो चूल्हा गांव में चलाते हैं जलाते हैं तो उसके ये काम आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों देवरानी जेठानी जो है लगी हुई हैं उपले वगैरह बनाने। हिंदी में इसको उपले, कंडे, गोहे ये सब बोला जाता है अलग अलग नाम से। और आपकी स्टेट में इस चीज़ को क्या बोला जाता है आप ज़रूर मुझे बताइएगा। और अगर आज कोई मेरा दोस्त फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहा है सो प्लीज़ चैनल वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको मेरी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। सो, दोस्तों कल मैंने एक अपना वीडियो पोस्ट किया था सिटी ब्लॉग, जिसमें सिटी ब्लॉग और पंजाबी ब्लॉग, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों की फरमाइश थी पंजाबी ब्लॉग के लिए। अगर आपने वो मेरा वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप ज़रूर उसको चेकआउट कीजिएगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं दीदी और दोनों देवरानी जेठानी मिलकर के जो उपले हैं वो बना रही हैं। तो पाँच छः इन्होंने कर लिए हैं, साथ में ये आपस में बातें भी कर रही हैं। तो यही एक समय होता है देवरानी जेठानी का, जब एक साथ बैठ कर के ये लोग दुख सुख की बातें भी कर लेती हैं। और यहाँ उपले वगैरह बनाने के बाद, गोहे पथने के बाद यहाँ से फिर ये थोड़ा सा गाय वगैरह को डालेंगी, भैंस को पट्ठे वगैरह, और फिर उसके बाद ये लोग चले जाएंगे घर के लिए। तो ये देखिए जो बाकी जो बच गया था उसको इन्होंने फिर वापस उसमें डाल दिया है। तो आज ये उपले जो यही रहने देंगी और फिर कल उठा करके इसको कहीं और रख देंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं गाय भैंस जो है पट्ठे खा रही हैं। और ये बच्चा जो एक छोटी गाय का बछड़ा है उसके लिए यहाँ पट्ठे रख दिए हैं और अभी उसको उधर से ला करके इधर बांध दिया जाएगा। तो दोस्तों शाम के समय का ये व्लॉग है। बहुत सारे ऐसे काम हो जाते हैं कि जिसको करना जो ज़रूरी भी होता है। ज़्यादा करके जो बड़े दीदी हैं वही बाड़ी में आती हैं, छोटे वाले जो दीदी हैं देवरानी है वो कम आती हैं। तो इसलिए गाय वगैरह जो भैंस वगैरह है वो दीदी ही बांधती है, उनको ज़्यादा आइडिया है। ओहो हो, मुझे तो डर लगा ये मारने भागा, बट नहीं, वो भागती हुई जो बच्चा था वो सीधा अपने जगह पर आ गया अपना जो खाना खाने के लिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं दीदी ने उसको बांध दिया है और दीदी हंस रही है, वो पक्का देवरानी को मारने के लिए ये बछड़ा भागा था। तो मुझे भी हंसी आ गई, तो दीदी भी हंस रही है इसी बात के ऊपर। सो दोस्तों, आप लोगों को ये मेरा आज का ब्लॉग कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना है, फीडबैक ज़रूर देनी है और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। और जो मेरे बाकी वीडियोस हैं उनको भी आप चेकआउट करें। यहाँ पर देखिए, जाने से पहले जो देवरानी है, जो भैंस का बच्चा है, उसके पास आई है। बहुत ही क्यूट सा ये कटरा है, कट्टा बोलते हैं हमारे पंजाबी में। तो काला सा वाइट वाइट इसके ऊपर सो लगे हुए हैं और इसको भी थोड़ा सा खाना दे दिया गया है, जितना उसका साइज़ है उतना ही। और ये देखो, ये दीदी के पास आ रहा है, जैसे ये भी आ, होता है ना बच्चों की तरह प्यार के भूखे होते हैं। तो ये देखिए कितना प्यार से वो पास पास में आ रहा है दीदी के। मुझे ये सीन बहुत प्यारा लगा, आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, अपनी फीडबैक दीजिएगा। So nice, this moment is very cute and beautiful, कैसे बच्चे को प्यार किया जा रहा है। So thanks for watching this video. मिलती हूँ मैं कल एक नए ब्लॉग के साथ। Stay home, stay safe.